हेलो क्लास, welcome back बच्चों। लो प्यारे बच्चों, स्टार्ट कर रहे हैं बेटा। सबसे पहले fayol के प्रिंसिपल। एक बेटा टेलर की टेक्निक बकाया भी, ठीक है ना, standardisation and simplification of work. पहले बेटा तीन चार प्रिंसिपल करेंगे fayol के, फिर बेटा टेक्निक ख़त्म करेंगे, ठीक है जी। ओके, अभी तक पिछले में कोई भी प्रॉब्लम है तो बताओ, कोई टेक्निक, कोई बेटा प्रिंसिपल नहीं, बढ़ जाएं आगे। अच्छा एक बार fayol के प्रिंसिपल रिवाइज कराओ, डिवीजन fayol के प्रिंसिपल रिवाइज करा दो एक बार, नाम तो याद है। Division of work, authority and responsibility, discipline, unity of command, unity of direction, subordination of individual interest to general interest, remuneration of employees, centralization and decentralization, scalar chain, order, equity, stability of personnel, initiative, spirit de corps. याद है? चलो देखते हैं बाबू। स्टार्ट कर रहे हैं सबसे पहले बेटा डिवीजन ऑफ वर्क प्रिंसिपल से, ठीक है जी। क्या कहता है, तगड़ी बात करता है ये प्रिंसिपल। बाबू देखो, अगर टेलर ने एक्सपेरिमेंटेशन और टेस्टिंग पर बेस्ड प्रिंसिपल दिया है ना, तो fayol ने भी बेटा अपनी पूरी जिंदगी लगा दी है प्रिंसिपल डेवलप करने में, ठीक है ना बेटा। तो हल्के प्रिंसिपल ये भी नहीं है जो ऑब्जर्वेशन और फाइंडिंग पर बेस्ड है, तगड़े प्रिंसिपल हैं भी, ठीक है। चलो समझते हैं बाबू। पहले प्रिंसिपल का नाम है डिवीजन ऑफ वर्क। लो पुत्र, सामने देख रहे हैं सब, क्या मतलब होता है डिवीजन ऑफ वर्क का? काम को बांटना, ठीक है ना बाबू। क्या कहता है fayol, सुनो। कहता है एक ऑर्गेनाइजेशन जो भी टोटल वर्क करती है, सबसे पहले क्या करो, the total work should be divided into smaller and the manageable task. कहता है जितने छोटे टुकड़े कर सकते हो टोटल वर्क के, उतने छोटे टुकड़े कर लो। The total work should be divided into smaller and manageable task. और हर छोटे टुकड़े को हम बोलने वाले हैं बेटा job. Each smaller and the manageable task is known as job. और कहता है फिर बेटा, और उस एक जॉब को परफॉर्म करने के लिए आप एक ट्रेंड पर्सोनल रिक्रूट कर लो। कहता है जब वो ट्रेंड पर्सोनल एक काम को बार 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 करेगा, then he और she will become expert in that.
दैट सिंपली मीन्स बेटा उसका कहने का मतलब है division of work lead to specialization. बच्चे कह रहे कुछ कुछ आ गई बात समझ में। बेटा मैं तो कह रहा हूँ दस परसेंट भी नहीं आनी चाहिए थी जितनी मैंने बोली अभी तक उसमें, क्योंकि अभी तक बेटा मेरा काम का एग्जाम्पल कोई शुरू नहीं हुआ। अब बताता हूँ तुम्हें काम का एग्जाम्पल। बाबू आप एक बैंक में जाते हो, ठीक है, एक बैंक में मान लो पंद्रह स्टाफ है, ठीक है, पंद्रह लोग काम कर रहे हैं। आपने देखा क्या बैंक की वर्किंग ऐसे होती है कि बैंक क्या करता है, एक एम्प्लॉय को बोल दिया कि हमारे पास तीन हजार कस्टमर है और तुम पंद्रह लोग हो, सब लोग दो दो सौ कस्टमर हैंडल करेंगे। अपने एम्प्लॉय को बुलाया, मैं बता रहा हूँ क्या ऐसा होता है, पूछ रहा हूँ आपसे। एक एम्प्लॉय को बुलाया, कहा ये ये दो सौ बंदों की लिस्ट है, इन सब के कोई भी फ्यूचर में काम होगा बैंक का तू करेगा, इन्होंने पैसे जमा कराने हैं तू करेगा, इन्होंने विड्रॉ करने हैं तू करेगा, लोन लेना है तू करेगा, debit card credit card net banking तेरे हवाले है, लॉकर फैसिलिटी तू देखेगा, डिमांड ड्राफ्ट तू इशू करेगा, जो करना है इन दो सौ आदमियों का, R T G S NEFT सब तू करेगा इन दो सौ का, और सबको दो दो सौ कस्टमर दे दिए। ऐसे करता है बैंक का। फिर कैसे करता है बैंक का? बैंक ने देखा मैं क्या क्या करता हूँ, the total work should be divided into smaller and the manageable task. उन्होंने कहा यार हम ना कैश जमा करते हैं, हमारा एक बड़ा इंपॉर्टेंट काम है। अच्छा कैश डिपार्टमेंट। हम यार विड्रॉल करते हैं, लो जी विड्रॉल डिपार्टमेंट। हम लोन करते हैं, loan department. The total work should be divided into smaller and the manageable task, and then each task is known as job. Each job must be performed by some trained personnel. Trained personnel. उन्होंने क्या करा बेटा, जिसको कैश काउंटर पे बिठाना था ना, पंद्रह दिन की ट्रेनिंग दी कि ये असली होता है, ये नकली होता है, ऐसे अकाउंट में एंट्री करते हैं, ऐसे करते हैं, ऐसे करते हैं। पंद्रह दिन ट्रेनिंग दी, इंसान ट्रेंड हो गया भाई, ठीक है ना। क्या कहता है, मैंने आखिरी में एक बात बोली थी, division of work lead to specialization. बस मुझे एक बात बताओ, पहले दिन जो कैश काउंटर पे इंसान बैठा होगा उसकी स्पीड क्या होगी कैश गिनने की? पहले दिन स्लो की गिन रहा है राम राम से नोट, अभी आदत नहीं है ना। लेकिन बेटा division of work lead to specialization, उसको ये काम, उस ट्रेंड पर्सोनल को ये काम बार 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 करना अपनी जिंदगी में। बेटा छह महीने बाद क्या होगा? What about after one year? तीन साल के बाद क्या होगा? पांच साल के बाद क्या होगा? कहता है division of work lead to specialization. अगर उसे एक आदमी पे दो सौ बंदों का बोझ डाल देते हैं ना सारे कामों का, वो किसी भी काम में एक्सपर्ट ना बनता। Division of work lead to specialization.
आपको पता है हमारी फिंगर की भी मेमोरी होती है, खाली इसकी मेमोरी नहीं है, फिंगर की भी मेमोरी है। और ये है हर चीज की मेमोरी है हमारी बॉडी में। तो सर ये बात अगर किसी को लगता है मेरी फिंगर की मेमोरी नहीं है, आप अपनी टाइपिंग स्पीड चेक कर लेना, आपकी उंगली बहुत अच्छे से जानती है एम किस जगह पे है, हाथ उधर ही जाएगा। चाहे ये तो हो सकता है भाई एम टाइप ना हो एन टाइप हो जाए, क्योंकि एम के बराबर में एन है, लेकिन हाथ जाता वही है, फिंगर जाती वही है। वो हाथ बहुत अच्छे से जानता है कि क्यू कहाँ पर है, हाथ बहुत अच्छे से जानता है कि ए कहाँ लिखा है, हाथ बहुत अच्छे से जानता है सी कहाँ लिखा है, बहुत अच्छे से जानता है। आंखें बंद करके देख लेना, आपकी उंगली वहीं जाएगी। वो बात अलग है कि टाइप ना हो, आसपास गड़बड़ा जाओ। तो ऐसे ही मेरा एक दोस्त प्राइवेट जॉब करता था प्राइवेट बैंक में, जब पुराने पाँच सौ हज़ार के नोट चलते थे ना, वो डेंजरस था उसको काउंट करने में, डिमोनेटाइजेशन से पहले वाले पाँच सौ हज़ार के नोट, वो इतना खतरनाक था, आंखों में आंखें डालता रहेगा, नोट गिनता रहेगा, नकली नकली, इतना डेंजरस। फिंगर है वह मेमोरी, बहुत खतरनाक। उसके हाथ में नोट पकड़ा दो, बिना देखे बता देता था कि नकली है। वो पेपर क्वालिटी में मास्टर था, उसकी फिंगर की मेमोरी थी, क्योंकि वो सारा दिन बैंक में बैठ के यही करता था, सारा दिन cash counter. Sir division of work lead to specialization. अच्छा एक बात बताओ, सीबीएसई को नहीं ऐसा लगता था कि जब कॉमर्स साइड बनाई तो एक ही सब्जेक्ट बना देते कॉमर्स, पांच बुक का एक सब्जेक्ट, बस एक ही कॉमर्स सब्जेक्ट ही होता कॉमर्स। क्या किया सीबीएसई ने? Division of work, the whole work should be divided into smaller and the manageable task. आपका स्कूल क्या करता है? पांचों सब्जेक्ट एक ही टीचर से पढ़ा लो, हर कोई कैपेबल है। अच्छा मैं पांच नहीं पढ़ा सकता, मैंने अपने टाइम में ट्वेल्थ में पढ़े हैं, बहुत अच्छा स्कोर किया, मुझे लगता है मैं पांचों करा सकता हूँ, मैं मैं तो नहीं कराता। क्यों? Division of work lead to specialization. समझ आई बात? ठीक है जी, ओके, क्लियर हुआ प्रिंसिपल? पढ़ाएं बात को आगे। चलो बाबू, अब सेकंड प्रिंसिपल आता है अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी। एक दिन जब चिराग ने छोटा सा कोई क्वेश्चन किया था तो मैंने इसका हल्का सा जिक्र किया था। आज बेटा थोड़ा डिटेल डिस्कशन करते हैं। बाबू बात करते हैं अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी प्रिंसिपल की। अभी पढ़ने का टाइम दूंगा मैं, टेंशन मत लेना, ठीक है ना, रोज की तरीके से चलेंगे। बाबू क्या डिफरेंस है अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी में, क्या बोलते हैं ये? बाबू authority means power to take decision.
अथॉरिटी का मतलब क्या है बेटा? Power, power to take decision. और रिस्पॉन्सिबिलिटी बेटा, responsibility means obligation to carry out a particular task. Responsibility एक ऑब्लिगेशन है कि मुझे ये काम करना है, ठीक है बाबू। fayol कहता है there should be a balance between the authority and responsibility, there should be a balance. कहता है ये अलग अलग नहीं चल सकती। कहता है there should be a balance between authority and responsibility. Authority must accompany with the equal amount of responsibility and responsibility must accompany with the equal amount of authority. कहता है अथॉरिटी देना तो बराबर रिस्पॉन्सिबिलिटी देना, और रिस्पॉन्सिबिलिटी देना तो बराबर अथॉरिटी देना। ऐसा क्यों बोलता है fayol? कहता है if only authority is granted to the subordinates, सिर्फ पावर दोगे तो बेटा आप उसको हिटलर बना रहे हो। क्योंकि एक इंसान को जब सिर्फ पावर मिलती है ना बेटा, सौ परसेंट वो पावर मिसयूज होती है, सौ परसेंट। अगर परिवार वाले कह देना बेटा तू पैसे खर्च कर सकता है, और आपने पूछा कितने, उन्होंने कहा कितने भी, तो बेटा सबसे बिगड़ी औलादें ऐसी ही होती हैं जिसको सिर्फ पावर मिले, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी ना मिले बेटा बाबू वो पावर मिसयूज होगी, ऐसा fayol का कहना है। And if only responsibility is granted, no authority is granted, it only create discontentment and dissatisfaction. यार एक क्लास के मॉनिटर को कह दो तेरे को सिर्फ पावर है, तू किसको भी थप्पड़ मार, जिसका मर्जी नाम लिख, जिसको मर्जी प्रिंसिपल के पास ले जाओ। उसने कहा रिस्पॉन्सिबिलिटी, कहा था कुछ नहीं। क्या होगा बेटा? शायद बेटा वो क्लास माइंड कराने में कभी इंटरेस्टेड ही नहीं होगा, आराम से आके बैठ जाएगा जब उसको पता है मेरी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी, जो कर रहा करता रहे। तो बेटा पावर, सिर्फ पावर मिलेगी तो बेटा मिसयूज ही होगी। और हमने कहा तेरे पास सिर्फ रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये एग्जाम्पल मैंने उस दिन भी दिया था, तेरे पास सिर्फ रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तेरे पास रिस्पॉन्सिबिलिटी है तो क्लास माइंड करेगा। तो उसने पूछा जी क्या पावर है मेरी? मैंने कहा, पावर कुछ नहीं है। तो कैसे करेगा भाई mind? It only create discontentment and dissatisfaction. मैं एक और एग्जांपल दे देता हूँ, बल्कि केस स्टडी पे शिफ्ट करता हूँ आपको, एक केस स्टडी बताता हूँ। प्रोडक्शन मैनेजर ने बेटा प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में काम कर रहे एम्प्लॉइज से कहा कि मुझे इस महीने 500 यूनिट बनी हुई चाहिए। ये क्या दिया, रिस्पॉन्सिबिलिटी या अथॉरिटी? पहले बताओ।
रिस्पॉन्सिबिलिटी, एक ऑब्लिगेशन दे दी कि 500 यूनिट उनको बनी हुई चाहिए। उन्होंने कहा सर ठीक है 500 यूनिट बनी हुई मिलेंगी, गोडाउन की की दे दो, क्योंकि रॉ मटेरियल निकालना पड़ेगा उसके लिए। उसने गोडाउन की की देने से मना कर दिया। एक महीने बाद टारगेट अचीव नहीं हुए। क्या प्रोडक्शन मैनेजर अपने एम्प्लॉयज़ को ब्लेम कर सकता है? नहीं। कौन सा प्रिंसिपल वायलेट कर गए आप यहाँ पर? Authority and responsibility. There should be a balance. भाई आपने जिम्मेदारी दे दी, बराबर अमाउंट की अथॉरिटी तो दो उसको, गोडाउन की की तो दो कि वो 500 यूनिट रॉ मटेरियल निकाल सके। रॉ मटेरियल निकाल नहीं सकता तो फिनिश गुड बनाएगा कैसे भाई? क्या होगा बेटा ऐसे में? टारगेट पूरा नहीं होगा, वो क्या समझेगा? डिसकंटेंटमेंट ही तो है कि एम्प्लॉइज के ऊपर कि सिर्फ जिम्मेदारी देते हैं, पावर देते नहीं, ईमानदार नहीं समझते, बेईमान समझते हैं हमें, ये तो सोचेगा वो, तो डिससेटिस्फाई तो रहेगा वो मैनेजमेंट से। There should be a balance. कोई दिक्कत तो नहीं? आसान है प्रिंसिपल, समझ आया? दोनों समझ में आए? डिवीजन ऑफ वर्क समझ में आया, अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी, दो रीड करके बताओ फटाफट। बेटा नेक्स्ट प्रिंसिपल स्टार्ट कर रहे हैं, प्रिंसिपल का नाम है डिसिप्लिन। ठीक है जी, बहुत काम का प्रिंसिपल है। सीबीएसई बोर्ड 2010 मेरे पेपर में आया था, ठीक है ना, और डेंजरस लेवल पे आया था। पहली बार वो case studies आई थी, कभी कहीं किसी किताब में नहीं थी जब आई थी, ठीक है ना, मेरी ठीक हुई थी लकीली। ठीक है जी, आपको समझना है अच्छे से, काम की बात फिर नोट्स में नहीं होगी, फिर आपको साइड में लिखवाऊंगा, ठीक है, पहले आराम से समझेंगे जरा डिसिप्लिन का मतलब। बाबू अगर मैं बोलूँ तो ये प्रिंसिपल ना कुल मिला के चार बातें करता है, चार में से तीन नोट्स में एक है नहीं, जिससे सबसे ज़्यादा case studies आएंगी वो बात नहीं है। ठीक है जी, चार बातें समझना जरा ढंग से। पहली बात ये क्या कहता है बाबू, पहली बात ये कहता है, देखो एम्प्लॉय की तादाद बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन में कुछ हजारों में होती है या कुछ ऑर्गेनाइजेशन में कुछ लाखों तक चली जाती है, ठीक है ना। ये सब एम्प्लॉयज़ बेटा डिफरेंट होते हैं अपने बैकग्राउंड से, अपने फाइनेंशियल बैकग्राउंड से। हो सकता है बेटा रिलीजन भी काफ़ी के अलग हो, हो सकता है बेटा अलग अलग कास्ट के हो, हो सकता है बेटा अलग अलग सिटी से बिलोंग करते हो। तो बेटा इनमें बहुत कुछ डिफरेंट है। ढाई लाख एम्प्लॉय, दो लाख एम्प्लॉय, एक लाख एम्प्लॉय एक ही कास्ट के तो नहीं हो सकते, एक ही रिलीजन के नहीं हो सकते, एक लैंग्वेज को बोलने वाले नहीं हो सकते, एक शहर के नहीं हो सकते, एक जैसा फाइनेंशियल बैकग्राउंड नहीं हो सकता। तो सब कुछ ही अलग है लगभग लगभग।
कहता है एज पर ऑर्गेनाइजेशनल डिसिप्लिन, जितना मर्जी आप अलग हो, you should work as a team. पहली बात कि आपको टीम की तरह काम करना है, चाहे कितने भी डिफरेंसेस क्यों नहीं आए आपके अंदर, ठीक है। इस बात से कभी केस स्टडी नहीं आएगी बेटा, मैं वजह बता देता हूँ इसको। जब भी टीम की बात आती है ना, हम केस स्टडी को हमेशा स्पिरिट डिकॉप्स की तरफ से आइडेंटिफाई करते हैं। क्यों? क्योंकि बेटा वो करता है टीम स्पिरिट की बात। स्पिरिट डिकॉप्स इंग्लिश लैंग्वेज का वर्ड नहीं है, याद है ना मैंने बोला था आपको बेटा, इसका मतलब इंग्लिश लैंग्वेज में टीम स्पिरिट। तो बेटा अगर ये बात जो मैंने पहली बात बताई है ये भूल भी जाओगे तो मुझे कोई लेना देना नहीं इससे। टीम स्पिरिट की जब भी बात होगी, टीम की बात जब भी होगी, तो मैं हमेशा बेटा स्पिरिट डिकॉप्स आइडेंटिफाई करूँ, ठीक है। लेकिन मैंने बता दिया कि पहली बात डिसिप्लिन कहता क्या है, ठीक है जी। अब बेटा बची हुई तीन बातें क्या हैं सुनना। ये कहता है आपको तीन चीजें फॉलो करनी ही करनी है। क्या क्या तीन चीजें? सबसे पहले बेटा ऑर्गेनाइजेशनल रूल्स एंड रेगुलेशन। जब बात डिसिप्लिन की है तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि रूल्स एंड रेगुलेशन फॉलो करने की बात ना हो। ऑर्गेनाइजेशनल रूल्स एंड रेगुलेशन क्या फॉलो करना है बेटा? कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट में लिखे हुए रूल्स एंड रेगुलेशन, अभी मैं सब बताऊंगा। और क्या फॉलो करना है बेटा? बेटा और फॉलो करनी है कमिटमेंट, कमिटमेंट्स। भाई क्या क्या चीजें हैं ये, जरा सुनना आराम से बाबू। देखो मैं आपको पहले ये बात क्लियर कर देता हूँ कि ये जो दोनों बातें लिखी हैं ये सिर्फ एम्प्लॉय के ऊपर एप्लीकेबल होती हैं, सिर्फ एम्प्लॉय। इसलिए बेटा मैं इस पे लिख देता हूँ डबल ई, क्योंकि एम्प्लॉय के आखिरी में आता है डबल ई, ठीक है ना। एम्प्लॉय को हमेशा डबल ई से रिप्रेजेंट करते हैं। जब आप आगे बढ़ोगे आप भी ऐसे ही लिखोगे, ठीक है। और जब कमिटमेंट वाली बात आती है दोनों पे लगती है, एम्प्लॉयर पे भी और एम्प्लॉय पे भी। एम्प्लॉयर के आखिरी में ई आर आता है तो मैंने लिख दिया एम्प्लॉयर पे भी और एम्प्लॉय पे भी। अब आराम से समझाता हूँ मैं, कोई जल्दी नहीं है, ठीक है बाबू। देखो एक बात सुनो, थोड़ा ना अटेंटिव बैठा करो और कोशिश करा करो उस सेक्शन में मत बैठो। पता क्या होता है, गर्मियाँ हैं, गर्मियों में जैसे ही हमें थोड़ा सा भी ठंडा प्लेस मिलेगा ना, हमें नींद आनी शुरू हो जाती है। तो ये काम सर्दियों में उल्टा होता है, सर्दियों में जैसे ही थोड़ा सा गर्म प्लेस मिलता है हमें नींद आनी शुरू हो जाती है, ठीक है ना। मैं सिर्फ इसलिए करता हूँ एसी कि सफोकेशन ना हो जाए, ठीक है ना। तुम वहाँ मत बैठा करो वरना तुम सोते रहोगे, आगे आके बैठा। चल बाबू अब आराम से सुनना। ऑर्गेनाइजेशन के जनरल रूल्स एंड रेगुलेशन के एग्जाम्पल बहुत हो सकते हैं, ठीक है ना। हर ऑर्गेनाइजेशन में कुछ ना कुछ जनरल रूल्स पक्का होते हैं, ठीक है ना, कि एंट्री का टाइम ये होगा, एग्जिट का टाइम ये होगा, ठीक है ना। अगर स्कूल है ऑर्गेनाइजेशन तो स्कूल में प्रिंसिपल से मिलने का टाइम ये होगा, ये जनरल रूल है। No smoking in the business premises, no drinking in the business premises, ये सारी बातें जनरल रूल्स एंड रेगुलेशन है। कहते हैं तो ये फॉलो करते हैं। कोई भी एम्प्लॉई है सबसे पहले बेटा डिसिप्लिन के हिसाब से ऑर्गेनाइजेशन के सब रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो करेगा, पहली बात। दूसरी बात बेटा, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट में लिखे हुए रूल्स एंड रेगुलेशन को भी पूरा करेगा। अब ये क्या बला होती है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट? वैसे मैंने इलेवेंथ क्लास में काफ़ी बच्चों के साथ इसकी चर्चा की हुई है, लेकिन मैं एक बार बहुत डिटेल बताऊँ। लेकिन पुत्र ध्यान रखना, ये ना ये वर्ड कम से कम साल में दस बार आएगा, दस अलग अलग जगह पे। एक ही बार निपटा लेते हैं, ढंग से निपटा लेते हैं, दोबारा इसकी चर्चा नहीं करनी मुझे, ठीक है जी। तो सुनते हैं जरा कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट होता क्या है। बेटा देखो, जब कोई इंसान नौकरी करता है ना, तो नौकरी करने के लिए ना दो चीज़ें बड़ी ज़रूरत होती हैं, एक लेटर ऑफ अपॉइंटमेंट और दूसरा बेटा कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट या सर्विस एग्रीमेंट। इलेवेंथ क्लास पढ़ते होंगे शायद कभी, बिजनेस प्रोफेशन और एम्प्लॉयमेंट के डिफरेंस में पहली बात होती थी। कुछ लोग इसको सर्विस एग्रीमेंट बोलते हैं, कुछ सर्विस कॉन्ट्रैक्ट, कोई एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट, कोई कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट, कुछ बोल लो एक ही बात है, ठीक है ना। सर मैं गारंटी दे रहा हूँ, मेरे से तगड़ा कोई ये बात बता नहीं सकता। क्यों बोल रहा हूँ? मैं खुद लिखता हूँ कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट, ठीक है ना, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन के लिए, तो मुझे पता है कि क्या चीज़ है ये। अब ढंग से सुनना बाबू, आपने ना बैंक के पेपर दिए, आप इंटरेस्टेड थे बैंक में जॉब करने के लिए, आपने बैंक के पेपर दिए, ठीक है ना, उन्होंने इंटरव्यू के लिए कॉल किया, आपने इंटरव्यू भी दिया और आप घर आ गए। घर आए बेटा, छः सात दिन के बाद एक चिट्ठी आई, ठीक है ना। जैसे ही आपने चिट्ठी खोली, ऊपर बड़ी बड़ी हेडिंग लिखी थी लेटर ऑफ अपॉइंटमेंट, कि आप, आपका नाम ये, आपके पिताजी का नाम ये, हम आपको अपनी इस बैंक की इस ब्रांच के लिए सेलेक्ट कर रहे हैं, अगर आप जॉब लेने में इंटरेस्टेड हो तो इस टाइम पर, इस डेट पर, इस जगह पर पहुंच जाना। यानी कि बेसिकली कुल मिलाकर ये लेटर ऑफ अपॉइंटमेंट में चार से पांच बातें होती हैं। क्या होती है बेटा? आपका नाम होता है, आपके पिताजी का नाम होता है बाबू, रिपोर्टिंग टाइम लिखा होता है कि किस टाइम पर आपको रिपोर्ट करना है अगर आप जॉब में इंटरेस्टेड हो। रिपोर्टिंग डेट लिखी होती है, किस डेट पे आपको रिपोर्ट करना है, किस जगह पे आपको रिपोर्ट करना है, ये लिखा होता है, ठीक है जी। आपने बेटा क्या किया, वो लेटर ऑफ अपॉइंटमेंट लिया। ये बेटा सिर्फ एक प्रपोजल है एम्प्लॉयर की तरफ से।
कि आओ और जॉब ले लो। अभी जॉब फाइनल नहीं हुई क्योंकि आपकी तो बेटा अभी सहमति हुई नहीं, आपने थोड़ी सहमति दे दी, ये तो उसकी तरफ से प्रपोजल है। लोगों को लगता है लेटर ऑफ अपॉइंटमेंट मतलब मेरी जॉब लग गई, भाई उसने तो प्रपोजल दे दिया, आपको भी तो एक्सेप्ट करना पड़ेगा अभी जाकर। और कब मानी जाएगी आपकी एक्सेप्टेंस? जब आप रिपोर्टिंग टाइम, रिपोर्टिंग डेट पर, रिपोर्टिंग प्लेस पे पहुंच जाओगे, तब आपकी एक्सेप्टेंस होगी कंफर्म कि आप जॉब करने में इंटरेस्टेड हो। मान लो आप पहुंच गए, जो भी रिपोर्टिंग डेट, जो भी रिपोर्टिंग टाइम था, आप वहां पर पहुंच गए जिस जगह पे लिखा हुआ था, ठीक है। आपने कहा ठीक है मैं जॉब करने में इंटरेस्टेड हूँ। मैंने कहा ठीक है, आपका तो इंटरेस्ट पता लग गया अब हमें, आप जॉब करना चाहते हो, ये कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट है, ये साइन कर दो। बंदे ने पूछा जी ये क्या है? उसने कहा rules and regulation related to job, नौकरी करनी है हमारे यहाँ तो भाई ये तो साइन करना ही पड़ेगा। क्या आप ये सारे नौकरी के रूल्स एंड रेगुलेशन मानने को तैयार हो? और बेटा कुछ कुछ केस में तीस तीस पेज तक चले जाते हैं कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट। तो ऐसा क्या लिखा होता है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट में कि तीस तीस पेज तक चले जाते हैं? अब उस सबसे पहली बात यही लिखी होती है कि आपका बैंक, मतलब जो भी ऑर्गेनाइजेशन में आपकी पोजीशन क्या है, आपका काम क्या होगा। मान लो आप बैंक के लिए सेलेक्ट हो रहे हो किसी ब्रांच के लिए, तो बेटा आप हो क्या? एक ब्रा-, ब्रांच में भी बहुत सारे डेजिग्नेशन होते हैं। आप क्लर्क हो, आप प्रोबेशनर ऑफिसर हो, आप क्रेडिट हेड हो, लोन मैनेजर हो, आप ब्रांच, बैंक ब्रांच हेड हो, हो क्या? ये कहाँ लिखा होगा? एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट में लिखा होता है बात कि आप हो क्या और क्या काम करोगे, आपके पे पैकेजेस और इंक्रीमेंट, ये कहाँ लिखा होता होगा? मुँह जबानी फाइनल होता होगा। कहाँ लिखा होता? कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट। कैसे कपड़े पहन के आओगे, ये कहाँ लिखा होता है? Contract of employment. सर ये नहीं बताएंगे कैसे कपड़े पहन के आओगे? आप बैंक में देखते हो बेटा, लोग जीन्स में भी आ जाते हैं सरकारी बैंकों में, शायद उसके कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट में ड्रेसिंग सेंस की कोई बात ही नहीं है। लेकिन बेटा प्राइवेट बैंक में देख लो, leather belt, leather shoes, plain pant, plain shirt. Even आपको बता देता हूँ, जब आप एम एन सीज के कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट पढ़ोगे तो वहाँ तो चेक शर्ट भी अलाउड नहीं होती, प्लेन शर्ट, बिल्कुल प्लेन। अगर मैं जॉब की बात करूँ और तगड़ी जॉब पोजीशन की बात करूँ, हॉस्पिटैलिटी में अगर कोई है इंसान और बेटा उसका कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट पढ़ोगे तो बेटा दाढ़ी पे एक बाल भी अलाउड नहीं है।
एक बाल भी अलाउड नहीं है। भाई साहब जो सुपरवाइजर होता है ना आपका, इतना खतरनाक आदमी होता है कि वो रोज ऐसे ही बंदों को देखता है, वो तो बता देता है ये एक दिन की दाढ़ी आज आपने शेव नहीं की, जाओ शेव करके आओ, वापसी ही उसी टाइम एंट्री नहीं हो सकती जॉब पर, एंट्री नहीं होती। मेरे तो बहुत सारे दोस्त हैं होटल मैनेजमेंट में, मेरा तो एक दोस्त है क्रूज पर है शेफ, हमें तो पता है क्या रूल्स एंड रेगुलेशन है, वो कितनी बार वापस आता था एक दिन की दाढ़ी के चक्कर में वापस। रोज शेव करनी है रोज। Sir five star three star four star hotel में आप सर्व कर रहे हो, गलती से आपकी दाढ़ी का बाल गिर गया, वहाँ तो कस्टमर भी ऐसे आते हैं माफ़ भी नहीं करेंगे, छोड़ेंगे भी नहीं तुम्हें। कहाँ लिखा होता है ये रूल्स एंड रेगुलेशन में ही लिखा होता है भाई, ठीक है ना। मैंने तो एक और पढ़ा था कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट। आप अच्छे अच्छे सलून्स की बात करो, एक्स वाई जेड सलून, कुछ भी लैक्मे सलून की बात करो, नौकरी करनी है लैक्मे सलून में, भाई साहब नेल्स रोज चेक होते हैं, रोज डेली बेसिस पे, इतने से नहीं बड़े होने चाहिए। अच्छा कि नेल्स से क्या लेना देना, अभी बेटा मसाज तो गया आप थोड़ी देर बाद किसी कस्टमर को नेल लग गया आपका, तो वो तो नेल फाइलर यूज करते हैं तुरंत कि नेल भी ना लग जाए आपका, और लगे तो कोई नुकसान ही ना हो जाए। कहाँ लिखा होता है ये सब? कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट। समझ आई बात? तो बाबू डिसिप्लिन क्या कहता है? कहता है बहुत सारी चीजें फॉलो करनी है आपको। एक तो ऑर्गेनाइजेशन के जनरल रूल्स एंड रेगुलेशन जो सबके लिए बने हैं वो तो करने ही करने हैं। एक आपके कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट में बहुत सारे रूल्स लिखे होते हैं, कुछ का मैंने एग्जांपल दे दिया कि कैसे कैसे क्या क्या लिखा होता है, सब फॉलो कर रहे हैं जो लिखा है, ठीक है। ये दोनों चीजें फॉलो किसको करनी है? सिर्फ एम्प्लॉय को। लेकिन बेटा जब बात आती है कमिटमेंट की, ये बात नोट्स में नहीं है और केस स्टडी यहाँ से कंफर्म्ड है, कंफर्म्ड आएगी तो ये आएगी, ये कुछ नहीं आएगा। मेरे टाइम पे पहली बार यहाँ से केस स्टडी आई थी। कमिटमेंट बेटा ये दोनों को ही पूरी करनी है, एम्प्लॉयर को भी और एम्प्लॉय को भी। अब समझना केस आता क्या बाबू, एक ऑर्गेनाइजेशन कुछ साल से लॉस में है, बहुत परेशान है मालिक, टॉप लेवल मैनेजमेंट बहुत परेशान है। उन्होंने एम्प्लॉय को रिक्वेस्ट करी कि आप डबल शिफ्ट काम करो, जिस दिन हम प्रॉफिट में आ गए आप सबकी सैलरी डबल। एम्प्लॉयज़ ने बेटा छः महीने डबल शिफ्ट काम किया, हर एम्प्लॉय ने डबल शिफ्ट काम किया, ऑर्गेनाइजेशन बड़े ही शॉर्ट स्पैन में बेटा प्रॉफिट में आ गई। लेकिन जैसे ही प्रॉफिट में आई, टॉप लेवल ने सैलरी बढ़ाने से मना कर दिया। आप कौन सा प्रिंसिपल वायलेट कर गए? डिसिप्लिन। यहाँ कमिटमेंट पूरी नहीं करी है, और कमिटमेंट वाली बात दोनों पे लगती है बेटा, एम्प्लॉयर पे भी और एम्प्लॉय पे भी। तो एम्प्लॉयर ने अपनी कमिटमेंट पूरी नहीं करी। केस स्टडी कमिटमेंट से ही आएगी और एम्प्लॉयर से ही आएगी, देख लेना।
अगर डिसिप्लिन से केस स्टडी आई तो यही होगी, बाकी जितनी मैंने बात बताई कहीं से केस स्टडी आएगी, कोई भी पहचान लेता, कोई भी। आपको बता देता हूँ बेटा, किसी भी केस स्टडी में पेनल्टी वर्ड हो तब भी लोग डिसिप्लिन एक सेकंड में आइडेंटिफाई करते हैं, लोग पहचान ही ये बताते हैं, टीचर्स लोग पहचान ही यही बताते हैं कि पेनल्टी वर्ड दिखा आंखें बंद करके डिसिप्लिन लिख दो। पर भाई मैं ऐसे कोई कीवर्ड नहीं बताता, क्योंकि मुझे लगता है बेटा जब आपके कंसेप्ट इतने स्ट्रांगली क्लियर होंगे ना, तो मुझे नहीं लगता कीवर्ड की कोई ज़रूरत होती है आपको। कीवर्ड तो उनके लिए होती है बेटा जो पूरे साल नहीं पढ़ते बेटा, आखिरी के दो दिन में खंगालते फिरते हैं कि कहाँ से बचूं कहाँ से बचूं। कीवर्ड उनके लिए है। क्लियर है बात? डिसिप्लिन समझ में आया क्या चीज़ है? बाबू आपने जब भी मैं नोट करने का टाइम दूंगा थोड़ी देर में, ये बात नोट करनी है, ठीक है। चलो अब आ जाओ जरा बेटा, मैं टेलर की एक छुटी हुई टेक्निक करा देता हूँ। टेक्निक का नाम है बेटा standardisation and simplification of work. सब सामने देखेंगे बेटा प्लीज। बाबू दो अलग अलग बातें, standardisation and simplification of work. बाबू पहले इसकी बात करता हूँ, सिंप्लीफिकेशन ऑफ वर्क क्या कहता है बेटा? टेलर का कहना बड़ा सिंपल सा है, कहता है हर अनवांटेड चीज को एलिमिनेट कर दो। It may be unwanted sizes, it may be unwanted prices, it may be unwanted variety, it may be unwanted factory, it may be unwanted dimension, और भी कुछ हो सकता है। क्या कहने का मतलब क्या है बाबू? एक कंपनी है मान लो लेक्मे, ठीक है, एक क्रीम बनाती है बेटा, उसका प्राइस है 99, 399, 699, 1499, चार प्राइसेस में क्रीम बनाती है, ठीक है। और जो 1499 वाली क्रीम है ना बेटा, बिकती नहीं। तो टेलर का कहना बड़ा सिंपल सा है, कहता है सिंप्लीफाई करो अपने वर्क को, जो वो बिक नहीं रही जबरदस्ती है क्या उसको घसीटना। कहता है ये अनवांटेड चीज है, हमें लॉस दे रही है, कहता है हटा दो, अनवांटेड साइजेस हटा दो। बाबू एक पफ है मेरा फेवरेट नटखट, दो वेरिएंट में आने लगा, ठीक है ना, एक येलो नटखट और एक ब्लू नटखट। भाई बिकता नहीं ब्लू, मैं मुझे नहीं पता बिकता कि नहीं, मैं तो ऐसे एग्जांपल दे रहा हूँ, ठीक है, बिकता नहीं ब्लू, सारा येलो बिकता है बेटा। बाबू जबरदस्ती है क्या बेचना? टेलर कहता है अनवांटेड वैरायटी है ये, अनवांटेड लॉस दे रही है, क्यों खींचना है, सिंप्लीफाई योर वर्क। एक ऑर्गेनाइजेशन में बेटा चार फैक्ट्री हैं, चार फैक्ट्री हैं, तीन प्रॉफिट में है बेटा, एक कंटिन्यूअस लॉस मेकिंग है बेटा सिंस लास्ट थ्री ईयर। क्यों घसीट रहे हो, क्यों नहीं बंद कर देते? टेलर का सिंपल सा कहना है अपने काम को सिंप्लीफाई करो, अनवांटेड चीजों को हटा दो, जो लॉस मेकिंग चीजें हैं रिमूव कर दो।
दैट्स इट, इतनी सिंपल बात। ठीक है, समझ में आया सिंप्लीफिकेशन ऑफ वर्क क्या है? अब मैं स्टैंडर्डाइजेशन पे आ तो रहा हूँ, लेकिन एक बात बड़े काम की बता रहा हूँ केस स्टडी के लिए। बाबू कई बार क्या होता है, जो मैंने वर्ड अभी बोले यही वर्ड पेपर में आते हैं, ठीक है ना, यानी कि बेटा सिंप्लीफिकेशन ऑफ वर्क की बात आती है और नीचे लिखा होता है ये कौन सी टेक्निक है बेटा। बच्चा पता है क्या लिख के आता है? सिंप्लीफिकेशन ऑफ वर्क। भाई मेरे, उसने टेक्निक का नाम पूछा, टेक्निक का नाम सिंप्लीफिकेशन ऑफ वर्क नहीं है, आपको लिखना है standardisation and simplification of work, bracket use करो, लिखो and the concept used is simplification of work. क्यों ऐसा मौका दे रहे हो कि तुम्हें सब कुछ आता और नंबर कटवा रहे हो? ठीक है जी, सेम बात अगर कभी स्टैंडर्डाइजेशन की हो लेकिन टेक्निक का नाम पूछा हो, नाम पूरा लिखना है, ब्रैकेट का यूज करना है ऐसे केसेस में, ठीक है ना। सेम बात मैंने मेंटल रेवोल्यूशन के टाइम पर भी बताई थी, ठीक है ना। चलो आ जाओ जी बाबू, स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ वर्क क्या कहता है बेटा? टेलर बोलता है ऑर्गेनाइजेशन में हर चीज के लिए standard, standard for the men, standard for the machine, standard for the finish goods, standard for the raw material, standard for the processes, हर चीज के लिए स्टैंडर्ड। अच्छा जी, क्या होता है स्टैंडर्डाइजेशन? अभी भी समझ नहीं आया, लो समझाते हैं। बाबू बोलता है वो हर मैन के लिए स्टैंडर्ड, और मैंने बोला था पूरे चैप्टर में जब भी वर्ड आएगा मैन मतलब क्या होगा? एम्प्लॉय, हर एम्प्लॉय के लिए स्टैंडर्ड। अगर एम्प्लॉय के लिए स्टैंडर्ड फिक्स है सौ यूनिट दिन भर की, मान लो टाइम स्टडी से हमने डिटरमाइन किया सौ यूनिट दिन भर की, तो बेटा जब तक सौ बनेंगी नहीं एम्प्लॉय घर नहीं जा रहा। स्टैंडर्ड है हर एम्प्लॉय के लिए है, हर मशीन के लिए स्टैंडर्ड है, हर मशीन के लिए स्टैंडर्ड है। मान लो हर मशीन को हमने स्टैंडर्ड दिया दस हज़ार यूनिट, जब तक दस हज़ार बनेंगे नहीं तब तक बेटा मशीन भी बंद नहीं हो रही है। सर हर रॉ मटेरियल के लिए स्टैंडर्ड है, हर फिनिश गुड्स के लिए स्टैंडर्ड है। फिनिश गुड्स के स्टैंडर्डाइजेशन का क्या मतलब होता है? सर हर अच्छी कंपनी आज की तारीख में फिनिश गुड्स के लिए स्टैंडर्डाइजेशन फॉलो करती है। बाबू आपने एक आईफोन 14 देखा, आपने दो देखे, आपने पांच देखे, आप 500 देख लो, they all are similar in their size, they all are similar in their shape, they all are similar in their dimension, they all are similar in their color, they all are similar in their weight too. Taylor कहता है इस लेवल का स्टैंडर्डाइजेशन होना चाहिए दैट इट प्रोड्यूसेस इंटरचेंजेबिलिटी, कि अगर मैं एक को दूसरे से रिप्लेस कर दूं तो कोई आदमी दुनिया में बता ना पाए पहला कौन सा और दूसरा कौन सा, इस लेवल का स्टैंडर्डाइजेशन। और सर आज बताओ आज की तारीख में हर कंपनी करती है क्या नहीं करती?
सर जिस चेयर पे आप बैठे हो ना, जितनी एक जैसी हैं सर मैच कर लेना, कलर, साइज, शेप, डायमेंशन सब कुछ सेम है, सब कुछ। अच्छा दूर क्यों जाते हो, एक बात बताओ, ये जो हो बाबू, ये जो होल्डर लगा हुआ है ना, ये मुझे नहीं पता कितने साल पुराना है, छः सात साल मुझे इसको ऐसे इट इज देखते हुए हो गए, हो सकता है बेटा ये दस पंद्रह साल पुराना, मुझे नहीं पता किस कंपनी का है, लेकिन बेटा आज मैं किसी भी कंपनी की ट्यूब ले आऊंगा ना, किसी भी कंपनी की, ये फिट आ जाएगी ट्यूब, चाहे मैं फिलिप्स ले आऊं, चाहे मैं विप्रो ले आऊं, कोई कंपनी की ले आऊं भाई ट्यूब, हैवेल्स ले आऊं, जो मर्जी ले आओ, फिट आएगी। क्यों सर? दुनिया में कहीं तो स्टैंडर्डाइजेशन है ना, पक्की बात। सर मैंने फ़ोन लिया है बेटा किसी भी एक्स वाई जेड कंपनी का, उसमें टाइप सी चार्जर लगता है। सर एक हज़ार कंपनियां बनाती हैं टाइप सी का चार्जर आज की तारीख में, जिस मर्जी का कंपनी का उठा लेना बेटा, पक्का मेरा मोबाइल को चार्ज करना शुरू कर देगा वो। क्यों भाई? बेटा दुनिया में स्टैंडर्डाइजेशन नाम की चीज़ चल रही है आज की तारीख में। क्यों जी, समझ आई बात? तो टेलर बोलता है हर रॉ मटेरियल के लिए भी स्टैंडर्ड होना चाहिए, क्योंकि देखो बेटा अगर आपको फिनिश गुड्स को बनाना है ना similar in the size, colour, shape, dimension, हर चीज में सिमिलर बनाना है, तो सर सबसे पहले रॉ मटेरियल होना चाहिए सिमिलर। टेलर का कहना है फैक्ट्री गेट पे ही जैसे ही रॉ मटेरियल आए पहले उसका इंस्पेक्शन होना चाहिए, अगर वो सिमिलर होगा साइज में, शेप में, कलर में, डायमेंशन में, तो ऑब्वियस सी बात है बेटा फिनिश गुड्स पे कोई इंपैक्ट आएगा नहीं। अगर रॉ मटेरियल ही का साइज अलग होगा बेटा तो पक्की बात है बेटा डिफरेंस आने शुरू हो जाएंगे फिनिश गुड्स में भी। सर इतने बड़े बड़े कार्स बन जाती हैं, क्रेटा, ठीक है ना, या फॉर्च्यूनर, सर हर कोई सिमिलर है साइज में, कलर में, डायमेंशन में, कोई डिफरेंस नहीं आता। आपको नहीं लगता कि इस लेवल का स्टैंडर्डाइजेशन फॉलो हो रहा है दुनिया में? इतनी बड़ी बड़ी चीज में इतनी सी भी चीज का डिफरेंस नहीं, इसे बोलते हैं स्टैंडर्डाइजेशन। क्लियर हूं मैं इस बात को लेकर, समझ आए? ठीक है, स्टैंडर्डाइजेशन वर्ड अलग है, सिंप्लीफिकेशन वर्ड अलग है, कोई लेना देना नहीं आपस में इन दोनों का। ठीक है, चलो बाबू बस आपने ना एक काम करना है, ये लिख लो, आज के लिए रखते इतना ही है। ठीक है जी, बाय बाय।